दोबिंद दोवु खड़े काट्चे लागू पाए बलिहारी गुरु आपने जिन गोबिंद दिया बताई गोबिंद दिया बताई एक बार फिर से पढ़ते हैं तुम भी साथ में बोलो गुरु गोबिंद दोवु खड़े काके लागू पाए बलिहारी गुरु आपने जिन गोबिंद दिया बताई गोबिंद दिया बताई बच्चो इस दोहे में गुरु की महिमा बताई गई है काल करे सो आज कर आज कर आज करे सो अब पल में परले होईगी बहुरी करेगा कब यह दोहा तो तुम सबको याद भी होगा मेरे साथ बोलो काल करे सो आज कर आज कर आज करे सो अब पल में परले होईगी बहुरी करेगा कब काल करे सो आज कर आज कर आज करे सो अब पल में परले होईगी बहुरी करेगा कब इस दोहे के द्वारा समय का महर्व बताया गया है क्या धन उद्यम बिना कहो जुपवे कौन बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पौन जो पंखा की पौन इस दोहे में बताया गया है कि विद्या प्रयास करने से ही प्राप्थ होती है आओ यह दोहा दोबारा पढ़ते हैं विद्या धन उद्यम बिना कहो जुपवे कौन बिना डुलाए ना मिले जो पंखा की पौन बच्चो दोसरों के बुराई करना उचित नहीं है साथ से अच्छा व्यवहार करना चाहिए यह दोहा मेरे साथ बोलो और भाव समझो करे बुलाई सुख चहें कैसे पावे कोई रोपे बिर्वा आँख को आम कहाते हुई आम कहाते हुई बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ खजूर पंथी को चाया नहीं भल लागय अतिदूर भल लागय अतिदूर जब तक मनुष्य किसी के काम ना आए बड़ा हुना वेर्थ है मनुष्य को परुपकारी होना चाहिए या दोहा फेर से सुनो बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेर खजूर पंथी को चाया नहीं भल लागय अतिदूर कन कन जोरे मन जुरे खाते निवरे सोई बूंद बूंद सों घट भरे टपकत रीता होई बच्यों मनुष्य में थोड़ा थोड़ा करके जोडने की प्रवृत्ती होनी आवशक है जाको राखे साईया मारी सके ना कोई बाल नबाका करी सके जो जग बैरी होई जो जग बैरी हो इस दोहे के द्वारा बताया गया है जिसकी रक्षा इश्वर करते हैं वह सुरक्षित है बुरा जो देखन मैं चला बुरा न दीखा कोई जो दिल देखा अपना मुझे सा बुरा न कोई जैसा कि इस दोहे में सुना दूसरों के दोश न देखकर अपने दोशों को दूर करने का प्रयास करना चाहिए दुख में सुमीरन सब करें सुख में करें न कोई जो सुख में सुमीरन करें तो दुख का है कोई तो दुख का है कोई दुख में ही लोग इश्वर को याद करते है सुख में कोई नहीं करता इश्वर का ध्यान हमेशा करना चाहिए यहां अच्छा है इस दोहे में भी कितने संदर भाव है हमें सर्थ से प्रेम पूर्वक व्यवहार करना चाहिए ताकि आपस में प्रेम बना रहे इन दोहों में गुरु की महीमा समय का महत्व विद्या प्राप्ती के लिए प्रयास करना बुराई ना करना परोपकार करना इश्वर की महीमा प्रेम भावना आधी के महत के बारे में बताया गया है दोहों की सीख जीवन में अपनाने से सफलता प्राप्थ होती है जाने से सफलता प्राप्थ होती है